दोस्तों आज की कहानी है भाभी दुसरो के पति सबको अच्छे लगते हैं। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। मेरा भाई जैसा दुनिया में आपको कोई और दूजा नहीं मिलेगा। ये सबका ध्यान रखता, कभी किसी को कोई कमी नहीं रहने देता। वो बात अलग है कि अब आप आ गई तब देखते कि कहीं आप मेरे भाई को बदल तो नहीं देगी। निया की ननद सुमन उसे कहती है, निया नई दुल्हन बनकर ससुराल में आई थी। सबने बड़े प्यार से उसका स्वागत किया। उसकी ननद थोड़ी नखरे वाली थी, परंतु उसके नंदोई बड़े ही शांत स्वभाव के लगे, ज़्यादा बोलते नहीं थे, बस मुस्कुराते थे। हर किसी से वह कम बात करते थे। तो पहली नज़र में उनकी छवि निया को ठीक लगी। धीरे धीरे समय व्यतीत होने लगा। निया अपने पति मानव के सामने हर वक्त अपने नंदोई विशाल जी की तारीफ करती थी। वो कहती थी, देखिए वो कितने शांत थे, कभी जोर से नहीं बोलते, आप हर बात पर नाराज हो जाते, ये भी कोई बात हुई, आप किसी बात की जिद पकड़ कर बैठ जाते और एक ही बात को दोहराते रहते हैं। एक नंदोई जी हैं जो दीदी से कभी तेज आवाज में बात नहीं करते। समय व्यतीत होने लगा, फिर परत दर परत हर रिश्ते अपनी सच्चाई बनाने लगे। शुरुआत में जो सास निया को हथेली पर रख दी थी, अब बात बात पर उसकी छोटी मोटी गलतियों पर भी उंगली उठाती हैं। निया को एक बात बड़ी अजीब लगती थी, हर पंद्रह बीस दिन में उसकी ननद मायके चली आती थी, फिर पीछे से नंदोई जी भी आते थे। दो चार दिन की बात अलग है, परंतु जब तक ननद रहती नंदोई जी भी वहीं रहते थे। उसे ये बात थोड़ी अटपटी लगती थी, क्योंकि जब वो मायके जाती थी तो उसके पति दो दिन से ज़्यादा वहाँ रुकते नहीं थे और वो भी नहीं चाहती थी कि मायके में उसके पति ज़्यादा रुके, दामाद अलग ससुराल में कम जाए, तभी उसकी इज्जत बनी रहती है, ऐसा उसने सुना था। एक रोज़ विशाल जी को खाना दिया गया। थोड़ी देर बाद उधर से उसकी सास आई और निया पर बोली, बहू तुमने दामाद जी के सलाद काट कर नहीं दिया, देखो वह नाराज हो गए हैं। इन सब बातों का तुम्हें ध्यान में रखना चाहिए, आखिर तुम इस घर की बहू हो। निया को बहुत आश्चर्य हुआ, ये तो उसकी सोच से बिल्कुल विपरीत निकले। वो छोटी मोटी बातों पर नाराज हो जाते थे, सामने कुछ नहीं कहते थे। इस बात की जानकारी सबको ननद के जरिए पता चलती थी। अगले दिन वो अपने घर अकेले।
कहे ये कहकर कि जहाँ मेरी खातिरदारी नहीं होती मैं वहाँ देर तक रुकता नहीं हूँ। निया मन में सोच रही थी, महीने में दस दिन तो यहीं रहते, फिर भी ये बात कहते हैं कि मैं ससुराल में ज़्यादा रुकना नहीं चाहता। खैर अब तो ये रोज़ की बात हो गई थी। शादी को एक साल हो गए। निया अपने पति के साथ आगरा चली गई। आगरा में रहते हुए वो अपनी ननद नंदोई को घूमने के लिए बुलाई। वो पूरे परिवार के साथ आए। सब बहुत खुश थे। एक रोज मानव और विशाल जी घूमने के लिए बाहर निकले। निया बातों बातों में अपनी ननद से बोली, दीदी नंदोई जी बहुत अच्छे, वो आपसे कभी नाराज नहीं होते, किसी बात को कितने प्यार से कहते और एक आपके भाई हैं जो बात बात पर रूठते और चिल्लाते हैं। सुमन बोली, मेरा भाई बहुत अच्छा, मन में कोई बात नहीं रखता, जो भी होता मुंह पर बोल कर बात खत्म करता। किसी ने सच ही कहा है। दूसरे के भाई और नंदोई सबको अच्छे लगते, पर जिस पर बीती वही जानता। निया उन्हें आश्चर्य से देखने लगी और बोली, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? नंदोई जी तो कभी कुछ नहीं कहते। सुमन बोली, जो दिखता वो हर बार वैसा ही नहीं होता। ये सब भले रहते, परंतु अपने घर पर अपने कमरे के भीतर क्या होते ये मैं ही जानती हूँ। मैं आपकी तरह खुली हुई नहीं हूँ कि मन के विचारों को और अपनी तकलीफ को बोल देती हूँ। आप मेरे भाई के बारे में बोल देती हो, परंतु मैं बोल भी नहीं सकती क्योंकि बोलने से कोई फायदा नहीं है। आखिर भुगतना तो हर पत्नी को ही होता। आज सब बात खुली तो सुमन को लगा कि एक सखी मिली है जिससे वह अपनी मन की दबी हुई बात बोल सकती है। तब उसने बताया कि छोटी मोटी चीज़ों के लिए विशाल जी बहुत नाराज होते जाते। रसोई में एक चम्मच भी अगर इधर से उधर हो तो उन्हें अच्छा नहीं लगता। खाने की थाली में कटोरी बाईं तरफ नहीं दाहिनी तरफ होनी चाहिए। जब इन बातों को निया ने सुना तो हैरान रह गई। अगले दिन जब सब वापस जाने लगे तो निया ने नंदोई जी को नाश्ता दिया। उन्होंने दाल की कटोरी जो निया ने बाईं तरफ रखी थी उसे उठाकर दाहिनी तरफ रखा और सुमन से बोले, आप तो जानती हैं कि कटोरी किस तरफ रखनी चाहिए, ध्यान रख लेती। निया हैरानी से सुमन को देख रही थी और सोची, सच कहा था दीदी ने, जो दिखता वो हर बार वैसा नहीं होता। तब निया को लगा इससे अच्छा तो मेरे पति।
हैं। कम से कम नाराज होते तो बड़ी जल्दी मान भी जाते। सच कहा किसी ने, दूसरे की चीज हर किसी को अच्छी लगती है पर जिस पर बीतती है वही जा, जानता। रात की ट्रेन से सब चले गए। अगले दिन घर खाली खाली लग रहा था। नेहा मानव से बोली। आज आप ड्यूटी मत जाइए, घर पूरा खाली लग रहा, मुझे बहुत बुरा लग रहा। मानव मुस्कुराकर बोले, मैं छुट्टी ले लेता, आज पूरे दिन मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। तुमने सबका बहुत ख्याल रखा। मैं छोटी मोटी बातों पर कभी नाराज हो जाता हूँ तो मुझे माफ कर दिया करो। ये सुनकर नेहा पुरानी बातों को भूल गई और उसे एहसास हुआ कि जिसे वह चमकता हुआ हीरा समझ रही थी वह तो बस एक कांच का टुकड़ा था, असल हीरा तो नेहा के पास है। दोस्तों पुरुषों में भी गुण अवगुण दोनों होते हैं। हर पुरुष एक जैसे नहीं होते, जैसे हर औरत एक जैसी नहीं होती। दूसरे की पत्नी हर किसी को अच्छी लगती, उसी तरह औरतों को भी दूसरों के पतियों में गुण देखते। जबकि उन पत्नियों से पूछा जाए जो उनके साथ रहती है तब पता चलता कि जिस पर बीतती है वही जान।